दोस्तों, मैं हूं Abhishek Maurya और आप सबके बीच में हाजिर हूं एक बहुत बड़ी अपडेट को लेकर। पंचायत शिक्षा अभियान योजना के तहत बंपर भर्ती आई हुई है। क्या है पंचायत शिक्षा अभियान योजना, जानेंगे इस वीडियो में। अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आइए शुरू करते हैं। क्या है पंचायत शिक्षा अभियान योजना, जानते हैं। ये भारत सरकार सोसाइटी अधिनियम द्वारा पंजीकृत संस्था है एक। और मैं आपको पहले ही क्लियर कर देना चाह रहा हूँ, ये जो है एक एनजीओ के थ्रू जॉब दी जा रही है, जिसमें चौंतीस हज़ार से भी ज़्यादा पदों पर भर्ती आई हुई है। आइए जानते हैं इसको। पंचायत शिक्षा अभियान एक पंजीकृत संस्था, भारत सरकार सोसाइटी अधिनियम इक्कीस बटे आठ अठारह सौ साठ व सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय तथा आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की धारा बारह ए एवं अस्सी जी के तहत पंजीकृत संस्था है ये। आगे देखते हैं दोस्तों। और ये मतलब जो जॉब है वो किसके थ्रू मिल रही है, तो उपहार शिक्षण केंद्र, ध्यान देंगे, उपहार शिक्षण केंद्र क्लासेस में शिक्षा तथा महिला बाल कल्याण योजना को बढ़ावा देने हेतु एक एनजीओ के थ्रू प्रखंड एवं पंचायत स्तर पर किस किस चीज़ की वैकेंसी है, यहाँ पे ये भी देख लेंगे। एक तो शिक्षक शिक्षिका की वैकेंसी आई हुई है, केंद्र विकास कार्यपालक की वैकेंसी आई हुई है, सर्वेक्षक की वैकेंसी है यहाँ पर, और केंद्र विकास प्रभारी की वैकेंसी है, केंद्र विकास अधिकारी की वैकेंसी है। इसमें कई पदों पर वैकेंसी है और सभी की योग्यता भी मैं बताऊंगा, अंत तक बने रहिएगा। और इसमें कुछ वैकेंसी है जिनमें अनुभव की भी मांग की गई है और कुछ जो है जिसमें कोई भी अनुभव आपको नहीं चाहिए, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन की तिथि क्या रखी गई है? ऑनलाइन आवेदन दोस्तों शुरू हो चुका है, उन्नीस फरवरी दो हज़ार चौबीस से आवेदन शुरू हो चुके हैं। और इसकी अंतिम तिथि क्या है? अंतिम तिथि बाईस मार्च दो हज़ार चौबीस है, यानी कि ये बहुत ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, मुश्किल से पाँच छः दिन का ही समय बचा है। तो जल्दी से इस पे जाके अप्लाई कर दीजिएगा। आइए विस्तार से इसके बारे में जान लेते हैं। संयुक्त उत्तर प्रदेश में ये दिया गया हुआ है इनका ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा प्रखंड पंचायत स्तर पर विभिन्न पदों पर सीधी नियुक्ति हेतु शिक्षक, शिक्षिका, केंद्र व्यवस्थापक, कार्यपालक, केंद्र विकास प्रभारी और केंद्र विकास अधिकारी के पद पर नियुक्ति हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं।
उक्त प्रक्रिया के अंतर्गत ये जो ऑर्गेनाइजेशन द्वारा सर्वप्रथम आवेदन पत्रों का ऑनलाइन संवेदन किया जाएगा। ऑनलाइन संवेदन का मतलब आप पहले ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, तदुपरांत आवेदन पत्रों की समीक्षा की जाएगी एवं जिन अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र जो है आवेदन पत्र सही पाए जाएंगे उनके लिए एक लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, यानी कि रिटन एग्जाम के थ्रू जॉब मिलेगी। उसके बाद इंटरव्यू भी होगा। आगे देखते हैं, सभी कोटि अनारक्षित, आरक्षित आदि के जो अभ्यर्थी लिखित परीक्षा में कुल अंक का न्यूनतम पैंतालीस प्रतिशत, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, कुल जितने भी अंक होंगे उसका न्यूनतम पैंतालीस परसेंट अंक जो है प्राप्त करने में जो असफल रहेंगे उनको जो है वो विहित यानी डिस्क्वालीफाइड घोषित कर दिए जाएंगे और उन्हें साक्षात्कार में भाग लेने की स्वीकृत नहीं, यानी कि आपको हर हाल में पैंतालीस प्रतिशत अंक लाने ही ला, लाने हैं टोटल के। इससे अगर कम आ रहे हैं तो आप वैसे भी डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। आगे इन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि जो लिखित परीक्षा है अंतिम मेधा सूची का आधार नहीं है, यानी कि सिर्फ अगर आप लिखित परीक्षा में ही पास हो जा रहे हैं तो ही आपको ये जॉब नहीं मिलेगी। इसके अलावा क्या करना होगा, आपको साक्षात्कार के लिए जो है बुलाया जाएगा, उसमें अगर आप सफल हो रहे हैं, साक्षात्कार में अगर आप सफल हो रहे हैं तभी आपको जो है ये जॉब मिलेगी, अदरवाइज़ आप लिखित परीक्षा के हिसाब से ही आपको जॉब नहीं दी जाएगी। अब आगे देखिए लिखा हुआ है कि लिखित परीक्षा के आधार पर सफल उम्मीदवारों को निर्धारित एक रेशियो पाँच अनुपात में यानी कि पाँच गुना बुलाया जाएगा, एक सीट पर अनुपात में साक्षात्कार के लिए बुलाया जाएगा। विभिन्न पदों पर नियुक्ति हेतु चयन के लिए अंतिम सूची साक्षात्कार के अधीन दोनों स्पर्धाओं में प्राप्त अंक के आधार पर किया जाएगा। ठीक है, अब कौन-कौन सी इसमें जो है जगह दी गई हैं, यानी कि पोस्ट कौन-कौन सी हैं आखिर इसमें, उनके बारे में भी जान लेते हैं। तो पहली जो पोस्ट दी गई है वो दी गई है केंद्र विकास अधिकारी पद पर। केंद्र विकास अधिकारी पद पर दिया गया है इस पे चयन के लिए। अब इसमें क्या-क्या मापदंड मांग माने गए हैं देख लीजिए वो भी। एक तो अभ्यर्थियों को शैक्ष-, जो शैक्षणिक योग्यता बताई गई है केंद्र विकास अधिकारी पद के लिए, वो बताया गया स्नातक हों, बीए, बी, बीबीए अथवा समकक्ष शैक्षणिक योग्यता एवं दो वर्ष का कार्य अनुभव। यहाँ पर दोस्तों दो वर्ष का कार्य अनुभव भी मांगा गया है, कम से कम दो वर्ष का कार्य अनुभव होना चाहिए। संगणक ज्ञान एवं अंग्रेजी भाषा का संगणक ज्ञान यानी कि कैलकुलेटिंग आनी चाहिए, कैलकुलेशन आनी चाहिए और जो है अंग्रेजी भाषा का ज्ञान होना जरूरी है। दो चीज़ें आपको यहाँ कंपलसरी रखी गई हैं। आगे जो अगली जो है वो किस चीज़ के लिए है, केंद्र विकास प्राधिकारी।
केंद्र विकास प्रभारी पद पर आवेदन के लिए क्या क्या योग्यताएं हैं उनके बारे में भी जान लेते हैं। कहना है कि अभ्यर्थियों को शैक्षणिक जो योग्यता है अभ्यर्थियों की वो ट्वेल्थ होनी चाहिए, यानी कि टेन प्लस टू उत्तीर्ण हो। कितना? टेन प्लस टू उत्तीर्ण होना चाहिए यहाँ पर। टेन प्लस उत्तीर्ण, टेन प्लस टू उत्तीर्ण तथा राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष शैक्षणिक योग्यता उत्तर प्रदेश राज्य मदरसा बोर्ड द्वारा निर्गत मौलवी भी इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं, अथवा बिहार के संस्कृत बोर्ड, बिहार के जो संस्कृत बोर्ड के जो शास्त्री हैं अंग्रेजी सहित अथवा तथा एक वर्ष का कार्य अनुभव भी उनके पास होना चाहिए। तो ये हो गई इसकी केंद्र विकास प्रभारी पद पर जो आवेदन की पात्रता। आगे बढ़ते हैं। आगे जो अगली वैकेंसी है वो है केंद्र विकास कार्यपालक पद के लिए। केंद्र विकास कार्यपालक पद के लिए इसके लिए भी टेन प्लस टू रखा गया है और जैसे ऊपर वाली वैकेंसी में जो अर्हताएं दी गई थी वही अर्हता इसमें भी दी गई है। अगली जो वैकेंसी है बहुत इंपॉर्टेंट वैकेंसी और इसमें कोई भी जो है आपका अनुभव नहीं लगा है, सर्वेक्षक पद पर जो है उसके लिए जो है मांग मांगा गया है आवेदन। और इसमें जो योग्यता है वो देख लेते हैं। इसकी जो योग्यता है वो शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक उत्तीर्ण हो, यानी कि आप जो है हाई स्कूल अगर पास हैं तो भी आप जो है ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने हाई स्कूल की परीक्षा भी पास की है तो भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं। शिक्षिक शिक्षक शिक्षिका पद पर जो आवेदन हेतु क्या पात्रताएं रखी गई हैं उनके बारे में भी देख लेते हैं। कह रहा है कि अभ्यर्थियों को टेन प्लस टू उत्तीर्ण हो और जो है सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त या फिर जो मदरसा बोर्ड है उनसे अगर क्वालिफाई हैं तो भी जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उम्र क्या रखी गई है? तो उम्र बहुत जो है ज़्यादा तक नहीं है, अट्ठारह वर्ष से पैंतालीस वर्ष तक के आवेदकों को जो है यहाँ पर बुलाया गया है। देख लेते हैं, अट्ठारह वर्ष से पैंतालीस वर्ष। पिछड़ा वर्ग के, के लिए जो भी जो आरक्षण मिलता है एज का वो छूट भी मिलेगी, यानी कि जो पिछड़े वर्ष वाले हैं वो तीन साल की उनको छूट मिलती है तो वो अड़तालीस वर्ष तक के भर सकते हैं। महिलाओं के लिए एक वर्ष जो है बढ़ाया गया है, उनचास वर्ष तक जो है महिलाएं भर सकती हैं। आगे बात करते हैं, हम नियुक्ति की प्रक्रिया के बारे में समझ लेते हैं कि क्या है नियुक्ति प्रक्रिया, किसके थ्रू जो है आपको जॉब मिलेगी इसमें। तो पहला है कि आवेदन पत्रों के संग्रहण के उपरांत आवेदन पत्रों की समीक्षा की जाएगी एवं जिन अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र सही पाए जाएंगे, जिन जो है अभ्यर्थियों के जो आवेदन है वो सही पाए जाएंगे उनके लिए लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी। लिखित परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों का जो स्तर होगा वो कौन सा होगा, हाई स्कूल और इंटर बेस पे। यहाँ पे ये भी आप देख लीजिएगा कि आपके मन में अगर कन्फ्यूज़न हो कि आगे जो एग्ज़ाम होगा वो किस लेवल का आएगा, तो यहाँ पे इन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि हाई स्कूल और इंटर लेवल का आएगा। क्या क्या सब्जेक्ट्स होंगे, सामान्य ज्ञान एवं अन्य विषय से संबंधित वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव प्रकार के होंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होंगे। लिखित परीक्षा सौ अंकों की होगी, ये भी यहाँ पे स्पष्ट कर दिया गया कि जो लिखित परीक्षा है वो सौ अंकों की होगी एवं परीक्षा की अवधि भी कितनी होगी, दो घंटे होगी, जिसमें प्रत्येक सही प्रश्न के लिए एक अंक देय होगा। जो अभ्यर्थी लिखित परीक्षा में कुल अंक का पैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने में असफल रहेंगे वे डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। यहाँ पर निगेटिव मार्किंग की बात नहीं की गई है, तो मुझे लगता है कि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होगी जहाँ तक इसमें दिया गया है उसके हिसाब से। आगे बात करते हैं, लिखित परीक्षा केवल साक्षात्कार परीक्षा के लिए अर्हक होगी। मतलब जो लिखित परीक्षा है वो जो है साक्षात्कार में बुलाने के लिए जो है की जा रही है। ऐसा नहीं कि आप लिखित परीक्षा दे के पास हो जाएंगे, सिर्फ आपको जो है साक्षात्कार में भी सफल होना होगा, तभी आपको जो है मिल पाएगी जॉब। आगे बात करते हैं, आरक्षण के बारे में मैंने बता ही दिया कि जो भी आरक्षण है, महिलाओं के लिए आरक्षण के प्रावधानों के अनुसार दो प्रतिशत पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए आरक्षित वर्ग और शेष अट्ठानवे जो परसेंट है वो जो है पदों के विरुद्ध पच्चीस प्रतिशत पद जो है प्रत्येक आरक्षित गैर आरक्षित कोटि में अलग अलग महिलाओं के लिए आरक्षित होंगे। और बाकी जो है आप इसकी साइट पे जाके चेक कर लीजिएगा जो भी ये दी गई है। कट ऑफ तिथि जो है बताई गई है कि किस जो है डेट से एज लिया जाएगा, वो भी इसमें दिया गया है, आप पढ़ लीजिएगा। जो आयु जो है, मेन जो बात है कि जो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया जो है कब से शुरू हो रही है या फिर अंतिम तिथि इसकी क्या है, तो यहाँ पे जान लेते हैं। जो तिथि है वो जो है बीस बारह दो हज़ार तेईस से जो है प्रारंभ हो चुकी है। ठीक है, ये यहाँ पे शायद पिछला इन्होंने दे दिया है दो हज़ार तेईस का। वैसे जो है ऑनलाइन जो है आवेदन की तिथि मैंने ऊपर बताई थी, यहाँ पे शायद प्रिंटिंग मिस्टेक भी हो सकता है। तो आगे हम अभी बता रहे हैं जो आवेदन की अंतिम तिथि होगी वो क्या होगी। तो यहाँ पे आवश्यक निर्देश भी दिए गए हैं और यहाँ पे इन्होंने पूरा डिटेल से बताया हुआ है कैसे जो है आपको फॉर्म अप्लाई करना है।
और यहाँ पे जो निर्देश हैं वो भी आप पढ़ लीजिएगा। आवेदन पत्र भरने के पूर्व अभ्यर्थी सुनिश्चित कर लेंगे कि वे दिनांक एक जनवरी 2023 को निर्धारित आयु सीमा, शैक्षणिक योग्यता या प्रशिक्षण आदि सभी पात्रता को पूर्ण करते हैं। यानी कि जो एज वगैरह ली जाएगी या फिर आपका जो क्वालिफिकेशन लिया जाएगा वो एक जनवरी 2023 तक पूरा हो जाना चाहिए, तभी होगा। और यहाँ पे जो साइट दी गई है, आवेदन पत्र में यदि आवेदन गलत आरक्षण कोटि प्रविष्ट करते हैं तो उनकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे आगे भी अपने जो है ऑर्गेनाइजेशन के बारे में यहाँ पे डिटेल से दिया गया है। और ये मैं पहले ही बता दूँ, ये जो है परमानेंट जॉब नहीं है, ठीक है, टेम्परेरी जॉब है, एनजीओ के थ्रू जॉब है। लेकिन अगर आप जो है पढ़ाई के साथ साथ इसको करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। यहाँ पे कार्य विवरण भी दिया गया है सबके, किस जो है किसको किसको क्या काम करने होंगे। जैसे केंद्र विकास कार्यपालक जो है दिया गया है, इसको कौन सा काम करना होगा इसके बारे में भी थोड़ा सा डिटेल ले लेते हैं। उपहार शिक्षण केंद्र, यानी कि ये जो सारे कार्य होंगे वो उपहार शिक्षण केंद्र में जो है होंगे। इसके तहत जो केंद्र विकास कार्यपालक हैं उनका क्या काम होगा, उपहार शिक्षण केंद्र को विकसित के साथ शिक्षा मिशन को गांव-गांव तक पहुंचाना, यानी कि एक ये एनजीओ है, उनके कार्यों को जो है गांव-गांव तक पहुंचाना है। और क्या करना, अभिभावक शिक्षा के लिए जागरूक करना, जो अभिभावक हैं उनको शिक्षा के लिए जागरूक करना है। कोचिंग से लेकर सरकारी प्राइवेट स्कूल में जाकर आपको जो है सेमिनार वगैरह करनी पड़ेंगी। ठीक उसी तरह शिक्षक शिक्षिका का जो है कार्य बताया गया है कि उपहार शिक्षण केंद्र पंजीयन होने के दस दिनों में कम से कम पंद्रह पंद्रह बच्चों को चार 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 बैच तैयार करना है और उनका जो है नामांकन कराना है शिक्षण केंद्र में, अटेंडेंस वगैरह लेना है, पढ़ाना है उनको, यानी कि जो एक शिक्षक शिक्षिका का कार्य होता है वो आपको करना है। यहाँ पे केंद्र विकास अधिकारी का भी कार्य दिया गया है। और आप बात कर लेते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है, जिसका आप वेट भी कर रहे होंगे शायद, कि आखिर ये सब काम तो हो गए लेकिन इसमें वेतन वगैरह कितना मिलेगा और किस किस में जो है क्या क्या योग्यता है, किसमें अनुभव मांगा गया है, किसमें अनुभव नहीं मांगा गया है, वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं कि केंद्र जो विकास कार्यपालक है उसके लिए क्या योग्यता है। तो उसके लिए यहाँ पे साफ साफ दिया गया है कि इंटर पास, बाकी उसके बारे में हमने ऊपर भी बता दिया। और इसमें जो कार्य अनुभव है वो फ्रेशर है, यानी कि आपको कोई भी अनुभव की ज़रूरत नहीं है। आप अगर फ्रेशर हैं, केवल इंटर पास हैं, तो भी आप इस जॉब को कर पाएंगे। और वेतन जैसे कि हमने बताया ये एनजीओ की जॉब है, तो यहाँ पे वेतन थोड़ा कम ही मिलेगा, पंद्रह हज़ार रुपये जो है वेतन आपको यहाँ पे मिलेगा। लेकिन अगर आप पढ़ाई के साथ साथ इसे करना चाहते हैं तो भी एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है आपके लिए।
आगे देखते हैं, केंद्र विकास प्राधिकारी की जॉब है। इसमें आपको अनुभव मांगा गया है, एक साल का अनुभव होना चाहिए, कम से कम एक साल का अनुभव होना चाहिए। और इसमें जो सैलरी है वो इसीलिए ज़्यादा थोड़ी पच्चीस हज़ार सैलरी इसमें दी गई है। अगला जो है केंद्र विकास प्राधिकारी का है, इसमें स्नातक पास मांगा गया है और दो वर्ष का इसमें अनुभव होना चाहिए। कितने वर्ष का? दो वर्ष का अनुभव होना चाहिए, ठीक है। और इसमें सैलरी कितनी बताई गई है? सैलरी इसमें आपको तीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगी, यानी कि जिस हिसाब से दो वर्ष का इन्होंने अनुभव मांगा है उसी हिसाब से सैलरी भी इसकी बढ़ा दी है। सर्वेक्षक सर्वेयर का क्या काम होगा? मैट्रिक पास है, हाई स्कूल पास है और कोई भी अनुभव यहाँ पे उसके लिए नहीं मांगा गया है। ये अट्ठारह से अड़तालीस है और सैलरी उसकी कितनी? बारह हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगी उसको सैलरी। शिक्षक शिक्षिका की बात हम कर लेते हैं। शिक्षक शिक्षिका को इंटर पास होना चाहिए और यहाँ पर भी कोई भी अनुभव या कोई एक्सपीरियंस जो है नहीं मांगा गया है। और सैलरी आपको चौदह हज़ार दो सौ पचास रुपये, fourteen thousand two hundred fifty rupees आपको पे किए जाएंगे, ठीक है। यहाँ तक की जानकारी समझ में आ गई होगी। आगे देखते हैं। अब दोस्तों इसमें जो वैकेंसी है वो जिलावार है, यानी कि किस अलग-अलग ज़िलों में अलग-अलग जो है वैकेंसी दी गई है। उसमें शिक्षा की कितनी वैकेंसी है, केंद्र विकास कार्यपालक की वैकेंसी कितनी, वो आप अपने ज़िले के हिसाब से देख लीजिएगा, ठीक है। जैसे कई सारे ज़िले यहाँ पर दे रखे हैं, जैसे आगरा दे रखा है आपका, मैनपुरी फैज़ाबाद हो गया, मथुरा हो गया, प्रतापगढ़ हो गया, फतेहपुर, प्रयागराज, अलीगढ़, एटा, हाथरस, कासगंज, शाहजहाँपुर, पीलीभीत, बहुत सारे ज़िलों की जो है वैकेंसी है यहाँ पर। तो आप अपना जो है डिस्ट्रिक्ट देखकर और साइट पे जाके इसको पूरा डिटेल से पढ़ लीजिएगा और देख लीजिएगा कि आपकी जो है ज़िले में कौन सी कितनी वैकेंसी, नंबर ऑफ़ वैकेंसी है और आपकी योग्यता के हिसाब से कौन सी फिट बैठ रही है, ठीक है। आगे चलते हैं। यहाँ पे जैसे लखनऊ का भी दिया गया है, लखनऊ बाराबंकी, यानी कि पूरे पचहत्तरों ज़िलों, जो उत्तर प्रदेश में पचहत्तर ज़िले हैं उन सब के बारे में जो है दिया गया है डिटेल से। अब बात करते हैं यहाँ पे जो मैंने बताया था अभी ऊपर, शायद वो वहाँ पे मिसप्रिंट हो गई थी डेट, तो यहाँ पे डेट एकदम क्लियर है कि आवेदन की जो तिथि है वो जो है उन्नीस फरवरी से शुरू हो गई है, ठीक है। और अभी इसकी लास्ट डेट कब है? इसकी लास्ट डेट जो है तेईस मार्च है। इसको ध्यान में रखिएगा थोड़ा, क्योंकि ज़्यादा दिन नहीं बचे हुए। तेईस मार्च लास्ट डेट है। आवेदन जो सुधार की जो तिथि है वो पाँच जो है रखी गई है, पाँच जो है मई तक का आप सुधार कर सकते हैं इसमें।
और इसके बाद जो रिज़ल्ट है, यानी कि सबका जो सुधार वाला है वो रिज़ल्ट आपका जो है लिखित परीक्षा जो है आपकी ये पाँच अप्रैल को दी गई है, सॉरी। और जो आवेदन सुधार की तिथि वो सत्ताईस मार्च है। और जो परिणाम आ जाएगा वो आपका पंद्रह अप्रैल को आ जाएगा, यानी कि जो है दस दिन में आपका परिणाम आ जाएगा। उसके बाद इंटरव्यू की डेट भी दी गई है, यानी कि सारी डेटें यहाँ पे आप देख लीजिए, पहले से ही डिसाइडेड हैं। ज्वाइनिंग की भी डेट इन्होंने बता दी है, आपकी ज्वाइनिंग भी डेट इन्होंने क्लियर कर दिया है, क्लियरली मेंशन है यहाँ पे आपको कि किस डेट में जो है ज्वाइनिंग दी जाएगी, ठीक है। और बाकी जो बताया गया है कि फॉर्म वगैरह जो है आपका जो है सही सही भरा जाना चाहिए। तो ये हमने सारी जानकारी आपको बता दी। और आपको जो है अगर कोई समस्या हो रही तो इन्होंने अपनी साइट दे रखी है यहाँ पर, ये यहाँ पे क्लियरली मेंशन है साइट, यहाँ पर आप जाके जो है उनको मेल कर सकते हैं अगर कोई भी प्रॉब्लम जो है फॉर्म भरने से रिलेटेड आ रही है, ठीक है। और जो है अगर आप ये फॉर्म जो है फिल कहाँ से होगा तो मैं साइट बता दे रहा हूँ, आप जो है गूगल पे डालिएगा डब्लू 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 डॉट उपहार उपहार फाउंडेशन लिखिएगा, उपहार फाउंडेशन इतना डालेंगे तो जो है आ जाएगा आपका जो है तुरंत साइट आपको दिखाई पड़ जाएगी। और जिसमें जो है ऊपर बड़ी बड़ी हेडिंग में दिखाई दिखा रहेगा कि ये आपको पंचायत शिक्षा अभियान योजना, ठीक है। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी, उम्मीद करते हैं कि आपके लिए कारगर सिद्ध होगी और जो पढ़ाई के साथ साथ अगर थोड़ी सी अर्निंग करना चाहते हैं तो उनके लिए बहुत ज़्यादा उपकारी सिद्ध होगी। यहाँ पे ये मेंशन की गई है, यहाँ पे ये आप पहले ही देख लीजिएगा, ये यहाँ पे जो है इन्होंने अपनी जो है वेबसाइट को मेंशन किया है, इसी पे आप जाके ऑनलाइन आवेदन वहाँ से कर सकते हैं। जो भी प्राइस है आवेदन का वो भी देख लेंगे, ठीक है। इसी के साथ हम इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं, ठीक है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये भी बताइएगा कि आगे आप किस जो है टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं। Okay, thank you.